सो गाइस इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं कैसे linux में कमांड के थ्रू User क्रिएट करते हैं, कैसे ग्रुप्स क्रिएट करते हैं, User को ग्रुप में कैसे ऐड करते हैं, User का आईडी कैसे चेक करते हैं, ग्रुप आईडी कैसे चेक करते हैं, इनकी होम डायरेक्टरीज कैसे चेक करते हैं, पासवर्ड कैसे अप्लाई करते हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे देखने को पा जाएंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ से लॉग ऑफ करके या लॉग आउट करके चेक कर सकते हैं आप किस User से लॉगिन है, या तो फिर आप एक्टिविटीज़ में आ जाएंगे, टर्मिनल ओपन करेंगे, आपको यहाँ पे पता चल जाएगा किस User से लॉगिन है। तो ये एट द रेट से पहले जो नेम दिखता है ये आपका User नेम होता है, यानी करंटली जो भी आपका User लॉगिन होता है। तो मैं लॉगिन हूँ यहाँ पे रूट से, और रूट जो हमारा होता है प्राइमरी एडमिनिस्ट्रेटर User होता है हमारे linux के अंदर। अब मुझे यहाँ पे एक नया User क्रिएट करना है या ये देखना है कि हमारे linux मशीन में कितने सारे User क्रिएट हैं, तो उनके लिए एक स्पेसिफिक कमांड है, जैसे L S space slash home लिख के आप जैसे एंटर करेंगे आपको यहाँ पे बता देगा कितने User आपके यहाँ पे हैं। तो हमारे पास दो User हैं, एक है सीखो लाइव और एक है आपका स्टूडेंट। तो इसको चेक करने के लिए यहाँ पे L S space hyphen slash home check करेंगे, आपको यहाँ पे जो भी User होंगे उनकी डिटेल्स यहाँ पे मिल जाएगी। अब आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि किसी भी अनदर User से लॉगिन करना है तो कैसे करते हैं। आपको टर्मिनल पे ही स्विच करने का भी ऑप्शन मिल जाता है, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे चेक कर लेते हैं एक नया User ऐड करना है कैसे करेंगे। तो User ऐड करने के लिए कमांड है User ऐड स्पेस और जिस भी नाम से आप User क्रिएट करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ User वन और एंटर। User वन नाम से एक User हमारा बन जाएगा और इसको आप चेक करने के लिए L S space slash home again check करेंगे तो यहाँ पे User वन भी आपको दिखाई देगा। लेकिन User वन अभी ना ही इस पे पासवर्ड सेट है और ना ही इसका होम डायरेक्टरी क्रिएट है। तो हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, User पे पासवर्ड अप्लाई करना पड़ेगा। तो User पे पासवर्ड अप्लाई करने के लिए हम सिंपल यहाँ पे लिखेंगे पास डब्ल्यू डी स्पेस जिस भी User पे आपको पासवर्ड अप्लाई करना है उसका नेम, और यहाँ पे एक नया पासवर्ड दे देंगे, पासवर्ड को कंफर्म करेंगे और आपका एक टोकन अप्लाई हो जाएगा, एक पासवर्ड अप्लाई हो जाएगा। अब आप आसानी से लॉग ऑफ कर सकते हैं अपनी मशीन को और लॉग ऑफ करने के बाद या लॉग आउट करने के बाद User वन से लॉग इन कर सकते हैं। यहीं पे आप एक नया टर्मिनल ओपन करके चाहें तो User वन से लॉग इन करके काम कर सकते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पे एक टर्मिनल ओपन कर लूँ, ये मैंने एक टर्मिनल ओपन किया और यहाँ पे मैं लिखता हूँ एस यू, एस यू मतलब होता है स्विच User, और मैं User वन एंटर कर दिया तो अभी आप चेक कर सकते हो मैं User वन से लॉगिन हो चुका हूँ। तो User वन से लॉगिन हो जाने के बाद आप कभी भी रूट User से लॉगिन कर सकते हैं।
रूट यूज़र से लॉगिन करने के लिए एस यू और एंटर कर देना होता है और आपका जो भी पासवर्ड है वो अप्लाई कर देंगे और लॉगिन कर जाएंगे। तो रूट यूज़र का प्रॉपर पासवर्ड आपको देना होता है, जैसे आई थिंक मैं, हाँ जी, मेरा पासवर्ड यहाँ पे अप्लाई हो गया और मैं रूट यूज़र से दोबारा लॉगिन कर गया। तो एस यू कमांड एग्जीक्यूट कर सकते हैं आप अपने नए यूज़र को लॉगिन करने के लिए या किसी भी यूज़र को लॉगिन करने के लिए। अब यहाँ से अगर मुझे ये चेक करना है कि हमें ग्रुप कैसे बनाना है, जब भी आप एक User क्रिएट करते हो तो बाय डिफ़ॉल्ट उसका एक ग्रुप भी क्रिएट हो जाता है और ग्रुप बन जाता है। लेकिन अगर स्पेसिफिक एक अलग से ग्रुप बनाना चाहते हैं सिर्फ ग्रुप, तो वो भी आप बना सकते हैं। ग्रुप ऐड करने के लिए आप यहाँ पे लिखेंगे ग्रुप ऐड स्पेस और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जी वन और जस्ट एंटर, तो ये हमारा एक नया ग्रुप बन जाता है। अब कैसे हम पता कर सकते हैं कि हमारे कंप्यूटर सिस्टम पे कितने सारे User और कितने सारे ग्रुप्स यहाँ पे बने हुए हैं, तो उसको चेक करने के लिए आप यहाँ पे वी I am विम के थ्रू एक एडिटर है और स्लैश ई टी सी लिखेंगे और स्लैश ग्रुप लिखेंगे, ग्रुप एंड जस्ट एंटर की प्रेस कर देंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट बहुत सारे User ग्रुप्स यहाँ पे बने होते हैं। एंटर करके आप आ जाएंगे और देखेंगे यहाँ पे User वन भी आपने बनाया था, स्टूडेंट करके है हमारे पास, और यहाँ पे जीवन करके ग्रुप है। इन सभी को एक स्पेसिफिक आईडी भी मिला हुआ है, यानी कि जब आप एक मैनुअल User क्रिएट करते हो तो आपको बाय डिफ़ॉल्ट वन थाउजेंड से आईडी मिलना स्टार्ट हो जाता है। यानी पहला User जो मैंने बनाया उसका User नेम का जो आईडी मिला यू आई डी वो वन थाउजेंड है, उसके बाद हमारा वन थाउजेंड वन मिला, उसके बाद वन थाउजेंड टू मिला और सिर्फ मैंने ग्रुप बनाया तो वन थाउजेंड थ्री मिला। यानी कि एक सीखो लाइव करके ग्रुप भी होगा जिसकी आईडी वन थाउजेंड होगी एंड स्टूडेंट करके वन थाउजेंड वन ग्रुप होगा और एक जीवन तो यहाँ पे दिख ही रहा है। ऐसे करके आप ये सारी चीज़ें क्रिएट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एस्केप की कॉलन क्यू एंटर की प्रेस करूँगा, बाहर आ जाऊँगा। तो ग्रुप चेक कर सकते हैं आप यहाँ पे और User को आप ऐसे ही क्रिएट कर सकते हैं। अभी मुझे ये पता करना है कि करंटली जिस User से मैं लॉगिन हूँ उसका U I D G I D क्या होता है। अब अगर आपको नहीं पता यू आई डी क्या होता है तो User आईडी होता है। जब भी एक नया User क्रिएट करते हो तो उसको ऑटोमेटिक एक यू आई डी और अगर ग्रुप उसका बन रहा है तो उसका एक जी I D create हो जाता है, ग्रुप आईडी है ना, जो कि आइडेंटिफाई कराता है कि ये ये User इस आईडी से सर्च हो सकता है। ओके, तो इजीली हमारे लार्ज डेटाबेस के अंदर User को आसानी से आइडेंटिफाई किया जा सकता है, या आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है। चेक करने के लिए आईडी एंटर कर देंगे, आपको बता देगा कि करंटली जो User आईडी है रूट का, यानी रूट User है उसका यूआईडी है ज़ीरो और इसका जीआईडी ग्रुप आईडी है ज़ीरो और ग्रुप्स भी इसका रूट करके है और उसका भी आईडी नंबर है ज़ीरो। तो ये User होता है, ये ग्रुप होता है, ये अदर User के लिए, मतलब अदर ग्रुप्स के लिए, अदर यूजर्स के लिए अवेलेबल होता है। अगर मुझे यहाँ पे स्टूडेंट का आईडी चेक करना है तो मैं आईडी लिख के स्टूडेंट और एंटर कर दूंगा। इसके बारे में बता देगा कि इसका जो यूआईडी नंबर है वो वन थाउजेंड वन है, जी I D number है 1001 है और ग्रुप्स भी सेम आपका हो जाता है। आप किसी भी यूज़र को कहीं पर भी ऐड कर सकते हैं। जैसे अभी मैं यहाँ पे दिखाऊं कि मेरा जो यहाँ पे User 1 है इसका आईडी क्या है, ID space user one enter, तो इसका आप देख सकते हो 1002 दिखा रहा है। अगर मैं चाहता हूँ कि ये जो User 1 है ये आपके इसके ग्रुप्स में भी दिखाए, है ना, जो यहाँ पे स्टूडेंट है अदर्स में, इसके अंदर भी ये दिखाए, तो ग्रुप में आप किसी भी यूज़र को ऐड कर सकते हो। ऐड करने के लिए कमांड है user mod space hyphen capital G space group का नेम दे देंगे, मैंने दे दिया यहाँ पे ग्रुप नेम स्टूडेंट और मुझे इसके अंदर ऐड करना है User 1 को और एंटर कर दिया। उसके बाद एल I D space और मैं स्टूडेंट यहाँ पे लिखकर एंटर करता हूँ। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये सिर्फ अपना दिखा रहा है, बट आईडी लिखकर अगर मैं User 1 को ऐड करता हूँ तो User 1 का जो ग्रुप है User 1 तो दिखा ही रहा है, प्लस 1001 के अंदर भी, यानी कि स्टूडेंट्स का आप देख सकते हो 1001 का एक अदर ग्रुप है, इसके अंदर भी ये अवेलेबल हो चुका है। अगर कोई भी परमिशन आप आगे चल के ग्रुप्स पे, यानी कि स्टूडेंट के ग्रुप्स पे, अदर यूज़र पे, अदर ग्रुप्स पे 1001 के अंदर कोई भी परमिशन अप्लाई करते हो, कोई ओनरशिप चेंज कर सकते हो, कोई परमिशन के अंदर मॉडिफिकेशन करते हो, तो ऑटोमेटिक User 1 के ग्रुप्स पर भी अप्लाई हो जाएगा। ओके, तो ये इस तरीके से कर सकते हैं कि आपका User 1 भी उसका बेनिफिट उठा पाएगा और इस तरीके से कॉन्फ़िगर करते हैं। ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे क्लियर कर सकते हैं। क्लियर कमांड से L S space slash home आप चेक करेंगे तो अनदर आपको यहाँ पे मिल जाएगा कि इतने सारे यूज़र बने हुए हैं, आईडी भी आपने चेक कर लिया, पासवर्ड भी आपने चेक कर लिया, ग्रुप भी आपने बना लिया। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन इस तरीके से आप ग्रुप एंड यूजर के थ्रू मैनेज करते हो। अब यहाँ पे यानी कि linux के अंदर अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे जो मैंने कमांड एग्जीक्यूट किया था विम के थ्रू ग्रुप के अंदर, तो बाय डिफ़ॉल्ट जब पहला यूज़र मेरा यहाँ पे सीखो लाइव है 1000 इसको आईडी नंबर, ग्रुप आईडी और ये सब अलॉट होता है। यानी कि इससे पहले 999 जो आईडी होती है ये हमारे linux के अंदर रजिस्टर होता है या linux के अंदर पहले से बने डिफ़ॉल्ट यूज़र के लिए ये रजिस्टर होता है। तो ये भी आप यहाँ पे याद रखेंगे, इंटरव्यू एग्जाम पॉइंट से आपका ये इम्पोर्टेंट टॉपिक हो सकता है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको यूज़र बनाने आ गया होगा, ग्रुप बनाने आ गया होगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट करें। आप लोगों का कोई भी कमेंट लाइक का रिस्पॉन्स नहीं रहता है और इससे डीमोटिवेशन होता है। और बिल्कुल अगर आप लाइक कर देंगे और एक छोटा सा कमेंट या this is fine not fine whatever जो भी है, तो एक अच्छा सा मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा और मैं आगे और सारे कंटेंट अच्छे से आप लोगों को जल्दी जल्दी प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा। ओके, तो सब्सक्राइब आइकन जो भी दिख रहा है ना उसको प्रेस करेंगे और बेल आइकन प्रेस कर लेंगे ताकि आपका आगे वाला जितना भी नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन आने वाला है वो आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.